कुछ लोगों के पेटव कमर के आसपास चरबी इतनी ज्यादा हो जाती है कि वो चाहकर भी अपने पसंदीदा कापड़े नहीं पहन पाते हैं, कई बार ऐसे लोगों को दूसरों के सामने उठते बैठते हुए हींभावना का शिकार होना पड़ता है क्यूंकि उनके पेट की चरबी कपड़ों से साफ नजर आती है इस तरह के लोग हमेशा इस सोच में डूबे रहते हैं कि पेट के चरबी कैसे घटाएं ऐसे में जरूरी है कि ऐसे लोगों को नियमित व्यायाम करना चाहिए, यहां हम कुछ ऐसे व्यायाम बता रहे हैं जिन्हें करने से आपको चरबी बन होती है और धीरे धीरे चरबी भी कम होने लगती है शुरू आत में कुछ मीटर ही दोर है और तेज की जगहधृ धीरे धीरे दोर रहें जब शरीर सका अभियस्त हो जाएं तो अपन गती और समय दोनों में व्रिध्धी कर सकते हैं। तेराखी से भी शरीर में अतिरिक जमावसा कम होनी शुरू होती है। चार पैदल चलना अगर आप उपर दी गई तीनों चीजों को नहीं करना चाहते तो रोज सुबह शामाधा घंटा पैदल चलें इससे भी शरीर में जमा बेकार की चरबी कम होने लगती है संभव हो तो तेज कदमों से चलना चाहिए पेत कम करने के उपाएं में इसे आसान औ भी मजबूत होगी ध्यान रहे की जिम में वेट ट्रेनिंग सिर्फ पेशिवर ट्रेनर की देख रेक में ही करें योगासन भी पेट कम करने के उपाएं में से एक है यहां हम कुछ योगासनों के बारे में आपको बता रहे हैं सेट बंत योगासन इस आसन को करने से पेटव कमर के पास जमाचर भी को कम करने में मदद मिलती है साथ ही पेटवा जानखों की मास पेशिया मजबूत होती है अगर आपकी गर्दर में किसी तरह का दर्धिया फिर खिचाव महसूस हा रहा है तो इस आसन को करने से वह भी ठीक हो जाएगा इतना ही नहीं अगर गलत तरीके स बैठने के कारण आपकी डीड की हड़ी एक तरफ चुग गई है तो यह आसन उसे भी ठीक कर देता है करने का तरीका जमीन पर पीट के बल लेट जाएं और दोनों घुटनों को मोड़ ही वह पेरों की तलियों को जमीन पर टिकाएं इसके बाद दोनों बाहों को पेरों की सीधा रखे है थेलियां जमीन पर टिकी होनी चाहिएं अपसांस छोड़ते हुए कमर को उपर की और उठाएं जबकि पैरों वहाथों को उसी स्थिती में रहने दें करीब 30 सेकेंड सी अवस्था में रहने के बाद धीरे धीरे सामान ये मुद्रा में लोट आएं सावधानी योचरक्चप से ग्रसित लोगों को यहाँ आसन नहीं करना चाहिए दो कपालभाती मोटपा कम करने के लिए इस योगासन को सबसे ज्यादा फाइदेमन माना गया है कहा जाता है कि इसके परेनाम जल्द ही देखने को मिलते हैं इसे नियमित रूप से करने पर कि जर ये सांस को बाहर छोड़ें जब आप सांस बाहर छोड़ेंगे तो आपका पीट अंदर की ओ जाएगा ध्यान रहकी से करते हुए सांस को अंडर नहीं लेना है सिर्फ छोड़ना है प्रती दिन इस आसन के पांच चक्र सुबह शाम खाली पीट करने से लाब होगा सुबह खाली पीटी ये आसन करना चाहिए और इसे करने के आधे घंटे बाद ही कुछ खाना चाहिए अगर शाम को कर रहे हैं तो खाना खाने के पांच घंटे बाद करें गभर्वती महिला को